Hello everyone, welcome back to my channel Let's Crack Math. कैसे हो बच्चों? हमने पिछली वीडियोस में किया है चैप्टर टू स्टार्ट किया हुआ है Fractions and decimals. अब हम उसकी एक्सरसाइज 2.3 स्टार्ट करेंगे, ठीक है। आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ पे देख सकते हैं, मैंने एक्सरसाइज 2.1 एंड एक्सरसाइज 2.2 पूरी फुल कंप्लीट करवा दी है। आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर वहाँ से चेक कर सकते हैं। आज हम करेंगे एक्सरसाइज 2.3। इसका हम फर्स्ट क्वेश्चन करेंगे। फर्स्ट क्वेश्चन इसका है फाइंड। हमने फाइंड क्या करना है, वन बाय फोर ऑफ, इसका ए पार्ट है one by four, B part है इसका three by five, C part है इसका फोर बाय थ्री, ठीक है। हमने पहले फर्स्ट पार्ट का one by four of one by four करना है, ठीक है। मैंने आपको पिछली वीडियोस में बहुत अच्छे तरीके से करवाया हुआ है कि ऑफ का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई, ठीक है। तो हमने one by four of one by four ही करना है, ठीक है। हम डिनोमिनेटर की मल्टीप्लाई डिनोमिनेटर से करते हैं, न्यूमिनेटर की मल्टीप्लाई न्यूमिनेटर से करते हैं। तो हम क्या करेंगे, वन इंटू वन और ओवर फोर इंटू फोर, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा, one into one is one and four into four is sixteen, ठीक है। अब नेक्स्ट इसका बी पार्ट क्या है, one by four of three by five, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, वन से थ्री की मल्टीप्लाई करेंगे एंड फोर की फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे। तो थ्री वन ज़ा थ्री एंड फोर फाइव ज़ा twenty. So this is your answer, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन इसका क्या है, C part one by four of four by three. तो हम क्या करेंगे, वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे एंड फोर को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। फोर वन ज़ा फोर एंड फोर थ्री ज़ा twelve. So this is your answer. But यहाँ पे क्या हो रहा है, फोर से वन की ट्वेल्व की कटिंग भी हो रही है, ठीक है। तो फोर वन ज़ा फोर और फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, तो आप यहाँ पे वन बाय थ्री भी आंसर लिख सकते हो, ठीक है। एक स्टेप आगे भी कर सकते हो, ठीक है। अब नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट है। सेकंड पार्ट इसका क्या है, वन बाय सेवन ऑफ हमने करना है, ए पार्ट है टू बाय नाइन, बी पार्ट है six by five, C part है थ्री बाय टेन। ठीक है, इसी तरह से हमने इसे भी सॉल्व करना है। तो इसका फर्स्ट का ए पार्ट क्या आएगा, one by seven of two by nine. ठीक है, तो हमने वन बाय सेवन को टू बाय नाइन से मल्टीप्लाई करना है, तो टू वन ज़ा टू और सेवन नाइन ज़ा sixty three. So this is your answer. अब नेक्स्ट पार्ट इसका बी पार्ट क्या है, one by seven of six by five. ठीक है, तो वन की हमने सिक्स से मल्टीप्लाई करनी है और सेवन की हमने फाइव से मल्टीप्लाई करनी है। तो सिक्स वन ज़ा सिक्स, सेवन फाइव ज़ा thirty five. So this is your answer. बहुत ही इजी कंसेप्ट है, मैंने आपको पिछली वीडियोस में बहुत अच्छे तरीके से समझाया हुआ है, तो आपकी एक्सरसाइज अच्छे से कंप्लीट हो जाएगी। तो मेरी पिछली वीडियोस ज़रूर देख लेना। ठीक है, अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। अब नेक्स्ट देखते हैं, लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है हमारा one by seven of three by ten. तो हम क्या करेंगे, वन को थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे और सेवन को टेन से मल्टीप्लाई करेंगे। तो आप, आपका आंसर क्या आएगा, थ्री वन ज़ा थ्री और सेवन टेन ज़ा seventy. So this is your answer. ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूरा अच्छे तरीके से कंप्लीट हो गया। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम इसका सेकंड पार्ट करेंगे। ठीक है, thank you for watching my video.